नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप अपने pc लैपटॉप पर प्ले स्टोर ओपन करते हैं और किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर आते हैं और आपको दिखाता है इंस्टॉल के नीचे आपको यहाँ पर लिखा मिलता है you don't have any device. अगर आप यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने फिर से ये एरर आता है, this Google account is not yet associated with a device, please access the Play Store app on your device before installing apps. अगर आपको ये आता है फिर आप ओके पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर you don't have any device है, इस पर क्लिक करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये इशू आपको क्यों आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, this error can appear when you are trying to install and जब भी इंस्टॉल करेंगे तो एरर आएगा your computer and Android mobile device that is not link to your Google account, a non compatible device. तो यहाँ पर होता क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेरा गूगल अकाउंट है जो मैंने यहाँ पर लॉगिन करके रखा है, देख सकते हैं ये मेरा प्रिंस पांचाल 148 करके यहाँ पर जो मेरा गूगल अकाउंट है। अगर ये अकाउंट मेरे किसी एंड्रॉयड डिवाइस में लॉगिन नहीं है तो आपको यहाँ पर ये same as it is problem आएगी ही आएगी। तो मैं आपको यहाँ पर वो भी करके दिखाने वाला हूँ। अपने मोबाइल के अंदर यहाँ पर इस डिवाइस को लॉगिन करूँगा तो यहाँ पर जो है मेरी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए एक बार मैं यहाँ पर अपने मोबाइल में लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ सेम अकाउंट को, फिर मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ।
सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं जो सेम अकाउंट मेरे pc में था वो यहाँ पर मेरे डिवाइस के अंदर ऐड नहीं है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ। मैंने अपना यहाँ पर आपके सामने प्ले स्टोर ओपन करता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल पे आता हूँ। प्रोफाइल में आने के बाद ये अकाउंट देख सकते हैं मेरा कौन सा ऐड है यहाँ पर, और यहाँ पर मैं जितने भी अकाउंट है सभी आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर क्लिक करते हैं और देख लीजिए सेम अकाउंट ऐड नहीं है, बट मैं यहाँ पर आपको ऐड करके दिखाने वाला हूँ। वो अकाउंट ऐड करूँगा, अकाउंट ऐड करने के बाद जो है वो मेरी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। दिखाता हूँ, गूगल करते हैं। गूगल पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं इस पर पिन डाल देता हूँ। अपना आप मोबाइल का पिन डाला, पिन डालने के बाद यहाँ पर जो है वो अपना अकाउंट डाल देता हूँ मैं, at the rate Gmail dot com. ये मेरा अकाउंट था। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड कर देता हूँ। मेरे को पासवर्ड अभी याद नहीं है इसका, तो फॉरगेट कर लेते हैं। तो जीमेल पर जो कोड आएगा यहाँ पर कॉपी करना होगा मुझे। कोड आ चुका है, तो यहाँ पर कोड को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है ये अकाउंट जो है कंटिन्यू, I agree.
तो अकाउंट लॉगिन हो चुका है मेरे मोबाइल के अंदर गाइज। मैं आपको दिखाता हूँ, प्ले स्टोर पर जाते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं प्रोफाइल पर, और यहाँ पर सेम अकाउंट जो है यहाँ पर मेरे मोबाइल के अंदर ऐड हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर ये अकाउंट ऐड हो चुका है। अब जो मेरे pc में चलते हैं और pc में मैं आपको दिखाता हूँ जो ये मेरी प्रॉब्लम थी, वो मेरा एरर था, वो ठीक हुआ या नहीं हुआ है। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर, pc की स्क्रीन पर।
सो गाइज अब देख लीजिएगा, मैंने जो अपना अकाउंट है डिवाइस में ऐड कर दिया है। ये अकाउंट था, मैंने अपने मोबाइल डिवाइस में ऐड कर दिया है। अब इसको रिफ्रेश करते हैं यहाँ पर। जैसा कि आप देख सकते हैं इंटरनेट चल चुका है और यहाँ पर मैंने रिफ्रेश किया है। रिफ्रेश करने के बाद आप देख भी सकते हैं this app is available for your device. पहले ये जो है एरर मुझे शो कर रहा था, बट आप देख सकते हैं दिस ऐप इज़ अवेलेबल. तो मैंने डिवाइस में अपने मोबाइल डिवाइस में ऐड कर लिया डिवाइस, तो ये प्रॉब्लम दूर हो चुकी है। इंस्टॉल पर क्लिक करता हूँ। इंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद आप देखिएगा यहाँ पर जो है इंस्टॉल का ऑप्शन आ चुका है। तो ऐसे ही आप जो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं इस एरर को हटा सकते हैं। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.